Guys welcome to YouTube भाई कैसे आप लोग? फाइव सौ बढ़िया होंगे, ज़बरदस्त होंगे, अपने स्वस्थ होंगे। तो ये जो वीडियो आपकी स्पेशली है, जब आपका वैकेंसी अनाउंस हुआ था, ये आपके फॉर्म फिलअप कर गए थे, तो क्या हुआ कि आपका चैनल थोड़ा छोटा है ये, ठीक है, अभी आपके प्यार से ये बीस इक्कीस के पहुंच चुका है, तो ऐसे ऐसे करते पहुंचेगा और आपका। तो क्या हुआ कि उस टाइम पे जब फॉर्म फिल कर रहे थे आप, तो Electronic Mechanic और रेडियो टीवी दो आपकी ब्रांचेस दिख रही थी आपको। अच्छा, उससे पहले मैं आपको बता दूं, कई लोग स्टूडेंट्स होंगे इलेक्ट्रिकल के, मैकेनिकल के, सिविल के, तो आप लोग ये वीडियो मत देखिएगा। ये स्पेशली उनके लिए है जिन्होंने जब ब्रांच फिल की थी, जब ट्रेड फिल किया था Electronic Mechanic और रेडियो टीवी में, उनके लिए है। और इसमें हम बात करने वाले हैं कि भाई आपका Electronic Mechanic का सिलेबस क्या था। मैंने इसके बारे में पूरा डिटेल वीडियो बना रखा है, आपने देखा भी होगा। रेडियो टीवी के बारे में ज्यादा चर्चा नहीं हुई थी और मैंने आपसे कहा था कि आप टेंशन मत लो, पूरा टेंशन मेरे पे दे दो आप, आप बस पढ़ाई करो अच्छे से, स्टेज वन निकालो, स्टेज टू मेरे ऊपर छोड़ दो आप। डिटेल्ड में पूरा वीडियो मैंने आपसे कहा था, लेके मैं आया हूं, ठीक है। तो ये आज चलिए बात करते हैं। तो आपका सिलेबस में बात करेंगे पहले कि सिलेबस क्या था और क्या आपका प्रीवियस ईयर में क्वेश्चंस थे, कैसे भी थे, ईच एंड एवरीथिंग बात करने वाले हैं। अच्छा, एक बात और, इसका पूरा डिटेल्ड सोल्यूशन आने वाला है इस संडे को, ठीक है। तो मैं संडे आपकी क्लास लूंगा। 75 क्वेश्चन आपके जो आए थे, 75 क्वेश्चन आए थे आपके रेडियो टीवी में, आपको भी एक आइडिया लग जाएगा कि भाई लेवल कैसा था। चलिए भाई शुरू किया जाए और वीडियो को पूरा देख लीजिएगा मेरे दोस्त, ये बहुत जरूरी है। और जितना हो सके आप शेयर कीजिएगा, क्योंकि आपके शेयर से ही हमारी केयर होती है, ठीक है। शेयरिंग is caring. और इस वजह से कई सारे स्टूडेंट काफी परेशान हो गए थे कि सर मैंने रेडियो टीवी भर दिया, कोई दिक्कत तो नहीं है, कोई समस्या तो नहीं है। और मैं ये चाहता हूं कि आपका स्टेज वन जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, उस पर आप अच्छे से फोकस करें। कहीं ना कहीं आपके दिमाग में ये टेंशन ना हो, इसलिए ये वीडियो बनाना बहुत जरूरी था और ये मैं बहुत दिन से प्लान कर रहा था, तो फाइनली मैंने आपको ये वीडियो बनाई है। आइए बात करते हैं। तो पूरा तामझाम कहां शुरू हुआ था? यहां शुरू हुआ था। थोड़ा वीडियो लंबी बनेगी तो उसके लिए माफी चाहता हूं मैं, लेकिन हाँ मैं चाहता हूं कि आपको हर एक चीज प्रॉपरली क्लियर किया जाए। तो ये पूरी कहानी थी। अब यहां पे देखिए, जो आईटीआई जिनका मैकेनिक रेडियो एंड टीवी से है, उनको टेंशन तो लेना नहीं था, उनको तो वही फील करना था। दिक्कत आई डिप्लोमा बीटेक वालों को, तो वो काफी कंफ्यूज थे। मैंने वीडियो बना दी थी, उसके बावजूद भी बहुत सारे लोगों ने मैकेनिक रेडियो टीवी फिल कर दिया था, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप उससे टेंशन मत लो। Electronic Mechanic and radio TV. अब क्या हो रहा है कि कई लोग बोल रहे हैं कि सेम है। महाराज आप समझ लो कि भाई कई लोग electrician, electronic mechanic, radio TV सब साथ पढ़ा रहे हैं। मेरे दोस्त इतना भी आसान नहीं है, मैं फिर से बता रहा हूं, मैं जब मैं आपको संडे को पेपर कराऊंगा 75 क्वेश्चन जब आप देखेंगे ना, तो आपको इस चीज का एहसास होगा। मैं डरा नहीं रहा हूं, मैं आपको बस आंखें खोल रहा हूं कि एएलपी है तो मतलब ये नहीं कि आपका क्वालिफाइंग है तो आप क्वालिफाई कर ले जाओगे, तो उसके लिए आपको थोड़ा पढ़ना पड़ेगा। कई सारे स्टूडेंट मेरे पास हैं जो तैयारी कर रहे हैं स्टार्टिंग से ही, क्योंकि भाई पिछली बार उनका 2 नंबर से, 3 नंबर से, 4 नंबर से रुक गया था क्वालिफाई चक्कर में।
पचहत्तर में सत्ताईस नहीं आ पाए थे भाई साहब, सेवेंटी फाइव में ट्वेंटी सेवन नहीं आ पाए थे। तो इसलिए मैं फिर से बोल रहा हूं, सिलेबस के हिसाब से पढ़िए, पेपर अवेलेबल है नेट पर, मैंने आपको खुद दे रखा है Telegram Channel पर रत्नेश क्यूटेक नाम से, उसको देखिए, एनालिसिस करिए, तभी आप अच्छे से तैयारी करिए, क्योंकि ऐसे मौके बार बार नहीं मिलते दोस्त, बहुत ही मेहनत करनी पड़ती है इसके लिए, खासकर इलेक्ट्रॉनिक्स वालों को। तो हमारे लिए तो भैया ये सब वरदान है टाइप समझ लो आप। चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं यहाँ पर कि जो आपका पेपर था ये हुआ था आपका तेईस तारीख को हुआ था, एक ही शिफ्ट में हुआ था, क्योंकि बच्चे इसमें कम थे और स्टूडेंट्स कम होते हैं, बात सही है, क्योंकि ब्रांच आपकी है लेकिन बहुत ज्यादा फेमस ट्रेड नहीं होता है, तो ये इसलिए। आइए बात करते हैं और थोड़ा डिटेल चर्चा करते हैं इसके बारे में जो मेन आपका था। तो ये जो आप देख रहे हैं नंबर्स यहाँ पर, ये Electronic Mechanic का है और इसमें जो मैंने ये बांट रखा है, एक्चुअल में इसमें भी चीजें आपकी थोड़ा सा अलग अलग इसमें हैं, लेकिन मैंने इसको मेन मेन बता रखा है ऐसे। तो मैंने आपसे कहा था कि भाई एडीसी आप पढ़ लोगे, किसके लिए, Electronic Mechanic बात कर रहा हूं मैं, एडीसी कर लोगे आप, डिजिटल कर लोगे आप, बेसिक इलेक्ट्रिकल कर लोगे आप, तो आप आराम से क्वालिफाई हो जाओगे। लेकिन आपको मैं और भी पढ़ाऊंगा, मेजरमेंट पढ़ाऊंगा आपको अच्छे से, और जो Communication आपका ये पढ़ा दूंगा, तो आप पूरी तरीके से टेंशन फ्री होकर क्वालिफाई हो सकते हो। क्या ये चीज रेडियो मैकेनिक में लागू होती है? तो आइए बात करते हैं। देखिए नाम आपका है रेडियो मैकेनिक एंड टीवी, नाम से ही लग रहा है तो जाहिर सी बात है कि सिलेबस तो सेम नहीं है, मैं फिर से बता दूं आपका। और जो क्वेश्चन का लेवल है और जो क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं एग्जाम में वो थोड़े डिफरेंट हैं। और मैं फिर से बता रहा हूं, जो मैं लिख रहा हूं इसको आप मैच कर लेना जब मैं आपको संडे को पूरा पेपर सॉल्व कराऊंगा, ठीक है। तो अगर बात करूं मैं इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस सर्किट आपका, तो इससे आपके क्वेश्चन पूछे गए थे पंद्रह। कितने पूछे गए दोस्त आपके? पंद्रह क्वेश्चन आपसे पूछे गए थे, जो कि ठीक ठाक है, यानी कि आपका अठारह यहाँ पे, पंद्रह यहाँ पे, तो ऑलमोस्ट ठीक है। मजे की बात यह है कि दोस्त यहाँ से एन टाइप पी टाइप भी पूछा गया था, अच्छे लेवल क्वेश्चन पूछे गए थे, रेक्टिफायर से पूछे गए थे, डायोड वगैरह से पूछे गए थे क्वेश्चन आपके, बढ़िया क्वेश्चन पूछे गए थे। एक लेवल था, मतलब कि मैं ये नहीं बोल रहा हूं गेट लेवल का, लेकिन जिस हिसाब से आईटीआई में पढ़ाई होती है उसको देखते हुए मैं बोल रहा हूं, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, जब भी मैं बोलूं लेवल था तो आईटीआई को लेके बोल रहा हूं मैं, ठीक है। बात करते हैं आपका नेक्स्ट जो आपका है एसएमडी। एसएमडी आपका इसमें नहीं होता है, तो सरफेस माउंट एंड डिवाइसेस में नहीं होता, तो उसमें क्वेश्चन नहीं पूछे गए थे। डिजिटल से आपके पूछे गए थे पांच क्वेश्चन, और पांच क्वेश्चन जो डिजिटल से पूछे गए थे दोस्त आपके एसआर फ्लिप फ्लॉप से पूछे गए थे, आपका बुलियन अलजेब्रा से पूछे गए थे, और आपका एक दो टॉपिक और आपके थे गेट से, लॉजिक गेट से पूछे गए थे। तो जनाब आपको सोचो कि आपको डिजिटल पूरा पढ़ना होता है, कंपटीशन में यही दिक्कत है मेरे दोस्त कि आपको पढ़ना बहुत कुछ होता है, आता थोड़ा सा ही है, तो इसलिए ये थोड़ा टफ हो जाता है। तो डिजिटल भी अच्छा खासा लेवल लेके चलता है। अब मजबूरी हमारी ये है कि आपको सब पढ़ाना पड़ता है, अगर नहीं पढ़ाएंगे दिक्कत हो जाएगी। तो अभी टाइम है, अभी आपका फरवरी चल रहा है, मार्च आपका आने वाला है, तो मार्च अप्रैल मई तक में आप एकदम तैयार हो जाओगे। लेकिन जो बीच में टाइम मिलेगा सीबीटी वन और टू के बीच में, तो वहां पर फिर हमको इंपॉर्टेंट चीजें करनी पड़ती हैं। और वो क्या होता है कि एक हमारा एक जो एक्सपीरियंस है उसके हिसाब से होता है, लेकिन जब तक आप इसको नहीं पढ़ेंगे वो भी आपको थोड़ा सा कम समझ में आएगा, इसलिए ये चीजों को टाइम लेके करिए तो अच्छा रहेगा। बाकी आपकी इच्छा है आप सीबीटी वन पहले कर लो, ये भी डाउट होता है, सीबीटी वन कर ले सब करेंगे आराम से। आ जाओ यहाँ पे, आ जाओ वापस, वापस आ जाओ वापस, ठीक है। माइक्रो प्रोसेसर से आपका क्वेश्चन आया था, माइक्रो प्रोसेसर से एक क्वेश्चन आया हुआ था आपका, माइक्रो कंट्रोलर से नहीं, माइक्रो प्रोसेसर आया था। बात करते हैं आपका फिर नेक्स्ट इलेक्ट्रॉनिक मेजरमेंट से आपके सात क्वेश्चन आए थे, और सात क्वेश्चन जानते जो आए थे वो आपके ट्रांसड्यूसर वाले पार्ट से आए थे, सीआरओ पार्ट से आए थे। कारण क्या है? कारण ये है रेडियो मैकेनिक एंड टीवी है दोस्त, mechanic radio and TV, radio and TV, TV से तो क्वेश्चन भर भर के आए थे। कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स को आप बोलते हो, कम से कम नौ क्वेश्चन आपके आए थे, ठीक है। तो यहाँ पे वो मेंशन नहीं है, तो कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स आपको अलग से पढ़ना है, मैं आपको ये पढ़ाऊंगा, कैसे पढ़ाऊंगा क्या पढ़ाऊंगा सब बताने वाला हूं, टेंशन मत लो। कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स यानी कि आपका रेडियो टीवी, मतलब टीवी वगैरह जो आपका होता है, टीवी वाला पार्ट आपका जो होता है, इससे आपके नौ क्वेश्चन आए थे। कितने आए थे दोस्त आपके? नौ क्वेश्चन लमसम आपके आए थे, ठीक है, लमसम नौ क्वेश्चन आए थे आपके। कम्युनिकेशन से मेरे दोस्त आपके आए थे बीस क्वेश्चन, और कम्युनिकेशन में ये कम्युनिकेशन अकेला नहीं है कि वही A M P M F M, आपका सैटेलाइट, राडार, एंटीना सबसे आया था दोस्त। तो ये कम्युनिकेशन पूरा मिला के आपका, और नाम भी तो है यार रेडियो, तो रेडियो में कम्युनिकेशन बात होगी यार, किसकी बात होगी। तो जो आपका कम्युनिकेशन आपका पांच नंबर आठ नंबर पूछा गया था Electronic Mechanic में, आपका रेडियो टीवी में आपका बीस क्वेश्चन पूछे गए हैं दोस्त। तो आपके हिसाब से कम्युनिकेशन और एडीसी एनालॉग ये आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। चलिए आगे बात करते हैं, कंज्यूमर से दस आए थे दोस्त, कितने आए थे? दस आए थे, यहां से दस आए थे, मैंने नौ लिखा हुआ है, ये दस क्वेश्चन थे आपके, ठीक है, कितने थे? दस क्वेश्चन थे। कंज्यूमर समझ रहे हैं आप, यानी कि इसमें आपका वही पूरा टीवी से रिलेटेड क्वेश्चन आपके थे सभी कुछ। ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक आपका, उससे एक क्वेश्चन आपका आया हुआ था, डेटा कम्युनिकेशन से आपका एक क्वेश्चन आया हुआ था, और एक दो क्वेश्चन आपके मोटर और जनरेटर से आए थे, ठीक है, मोटर जनरेटर से आपके क्वेश्चन आए हुए थे आपके, ठीक है। और आपका जो क्वेश्चन आया हुआ था बेसिक इलेक्ट्रिकल, हाँ बेसिक इलेक्ट्रिकल से आपके ग्यारह क्वेश्चन आए थे, बेसिक इलेक्ट्रिकल से आपके ग्यारह क्वेश्चन आए थे, जो कि आपका यहाँ पर उन्नीस सत्रह आपके हैं। तो जैसे मैंने आपको बताया था, बाकी मिक्सअप मिसलेनियस था आपका, एक नंबर आपका आईसी से आया था, दो नंबर आपका मोटर से आया था, ये पूरा मिला के आपका 75 क्वेश्चन हो गया था। अब इसको ऐड करने पर अगर 75 ना हो तो आप परेशान मत होना दोस्त, मिक्स करके फिर था आपका, ठीक है, मैंने लिखा हुआ है पूरा। अब वहां लिखने से अच्छा है कि पहले आपको बताया जाए कि इंपॉर्टेंट क्या है, क्या इस पे आपको फोकस करना है। जैसे यहाँ पे आपका था ईडीसी आपका डिजिटल आपका इलेक्ट्रॉनिक मेजरमेंट आपका कम्युनिकेशन बेसिक, वैसे ही अगर आप देखो यहाँ पर तो ईडीसी आपका इंपॉर्टेंट हो जाता है। फिर डिजिटल की बात करूं तो ये भी आपका इंपॉर्टेंट ही है, मेजरमेंट आपका इंपॉर्टेंट हो गया, कम्युनिकेशन हो गया इंपॉर्टेंट, बेसिक इलेक्ट्रिकल हो गया, और आपका एक्स्ट्रा एक हो गया कंज्यूमर टीवी वाला पार्ट। यानी कि अगर आपने बहुत ध्यान से पढ़ाई की, जो कि जरूरी है पढ़ाई करना क्योंकि तभी सिलेक्शन होगा, तो पंद्रह नंबर ये हो गए, पांच नंबर ये बीस हो गया, सात नंबर ये सत्ताईस, सत्ताईस का कोटा पूरा हो गया आपका। लेकिन सत्ताईस पढ़ के जाओगे, सत्ताईस थोड़ी करके आओगे यार, जाहिर सी बात है। बीस हो गया फोर्टी सेवन, और ये ग्यारह हो गया आपका कितना, फिफ्टी एट हो गया, यानी कि अट्ठावन और दस अड़सठ हो गया आपका, यानी कि इतना प्लान रहेगा अपना।
और ये जो पंद्रह बोल रहा हूँ, ये इतने आसान नहीं थे दोस्त, मैं फिर से बोल रहा हूँ, आईटीआई लेवल के हिसाब से इतने आसान नहीं थे। यहाँ जो बात हो रही है ना ये मेजरमेंट में कि ऐसे ही यहाँ पे ढंग से क्वेश्चन पूछे गए हैं, क्योंकि मैं जानता हूं, मैंने बीटेक पढ़ाया है, मैंने खुद किया हुआ है, मैंने फिर से तैयारी भी की है, तो मुझे पता है लेवल जो था यहाँ पर। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आपको ज्ञान नहीं है, आपको नॉलेज नहीं है, लेकिन मैं ये भी नहीं कह रहा हूं कि अगर आपने गेट तैयारी की हुई है या कुछ और किया हुआ है तो आप ये क्वेश्चन कर पाओगे। तो ये फैक्चुअल क्वेश्चन होते हैं, एकदम डायरेक्ट बेस्ड क्वेश्चन होते हैं, रटने वाले होते हैं यार, कहां से कर पाएंगे, सिंपल सी बात ये है, ठीक है दोस्त। तो ये करेंगे अपन, टेंशन मतलब उसके लिए अच्छे से प्रॉपरली। अभी जो प्लान चल रहा है आपका, आपका चल रहा है बेसिक इलेक्ट्रिकल। अच्छा, बेसिक इलेक्ट्रिकल में बस ऐसा नहीं है, यहाँ पे आपका एसएमपीएस हो गया, स्विच्ड मोड पावर सप्लाई हो गया, मैग्नेटिक पार्ट हो गया आपका, सभी कुछ यहाँ पे मैं इंक्लूड कर रहा हूं। ऐसा नहीं कि बेसिक इलेक्ट्रिकल जो हम पढ़ते आ रहे हैं कि भैया आपका charge current voltage power energy है, एसी सर्किट हो गया, फिर ये ऐसा ऐसा हो गया, नहीं, यहाँ पे आपका एसएमपीएस भी ऐड करना पड़ेगा, यहाँ आपका ट्रांसफार्मर ऐड करना पड़ेगा, यहाँ आपका मैग्नेटिक पार्ट ऐड करना पड़ेगा, तब जाके पूरा ये बेसिक इलेक्ट्रिकल बन रहा है मेरे दोस्त। बात समझ नहीं आई? अब जो सोर्स आपका है, ये जो बातें मैंने की यहाँ पर है, इसको आप नोट कर लेना, स्क्रीनशॉट लेना अच्छे से, ठीक है। बाकी मैं इसकी पीडीएफ भेज दूंगा आपको Telegram Channel पे। अब ये जो सोर्स बता रहा हूं मैं आपका, तो ये आपका है, देखो सिलेबस किसके लिए है दोस्त आपका, ये Mechanic Radio & TV के लिए। अब इसका सिलेबस जो है डीजीटी द्वारा, ये लिखा हुआ है ना डीजीईटी आपका, जो कि बोला गया है आपके रेलवे के थ्रू। तो आप देखेंगे अगर इसको ध्यान से तो बड़ा प्यारा सिलेबस देखो कितना बेहतरीन बनाया है। मैं आपको दिखाता हूं आपको, जस्ट वेट, यहां मैं आपको बहुत अच्छे से दिखाता हूं, उन्होंने इतना बेहतरीन पकड़ के रखा हुआ चीजों को। देखो यहाँ पे सिविल एविएशन के लिए देखो आपका यहाँ पर रडार, एरोनॉटिकल इक्विपमेंट, ये जितने भी हैं ये सब काम होते हैं, ये सब काम है दोस्त आपके। ये जितने भी है टेलीकम्युनिकेशन आपका, ये सभी देखो नाम ले रहे हो आप, जो जीपीएस आपका हो गया, मोबाइल कम्युनिकेशन हो गया, सेलुलर हो गया, पेजर हो गया, ये सभी आपके सिलेबस में है। डेटा कम्युनिकेशन हो गया आपका। फिर अगर बात की जाए देखो आपका यहाँ पर एएफ सिग्नल जनरेटर आपका हो गया, ये देखो आपका आरएफ सिग्नल हो गया। डिजिटल में आपका number system, logic gate, sequential, A to D, D to A, micro processor, micro controller, PLC, computer hardware, ये खुद में सबसे बड़े टॉपिक है दोस्त, खुद में बहुत बड़े टॉपिक हैं ये। तो कितना पढ़ना है कितना छोड़ना है ये हमारा काम है आपको सिखाने का। और अगर बात करूं मैं आपका यहाँ पर नेक्स्ट आपका जो था, यहाँ पे देखो आपका मोटर के बारे में, देखो ये स्मॉल मोटर आपका थोड़ा सा, तो मोटर से एक दो क्वेश्चन आपके पूछे गए थे, स्टार्टर पे पूछे गए थे, ठीक है, बेसिक से, बहुत हाई फाई नहीं पूछे गए थे कि आपसे नहीं बनेगा। और कहाँ गया आपका, ये रहा, देखो रेक्टिफायर से क्वेश्चन पूछा गया था आपका, रेक्टिफायर आपका, ठीक है। बात किया देखो यहाँ पर रेडियो एएम एफएम हो गया, टीवी से क्वेश्चन पूछा गया था, पीए सिस्टम से भी क्वेश्चन पूछा गया था। पीए समझ रहे हैं आप, पब्लिक एड्रेस से जो आप करते हो, यानी कि जो पब्लिक गैदरिंग होती है ना, जो सभाएं होती हैं, उस पर क्वेश्चन पूछे गए थे आपके। पीए सिस्टम आपका जो है वो RRB JE में भी है, ठीक है। पब्लिक एड्रेसिंग जो आप करते हो वो सीडी डीवीडी से पूछे गए थे दोस्त, कि डीवीडी में आपका जो स्टोरी होती है वो कैसी होती है, यानी कि इन टॉपिक को जो मैंने अभी लिखा है ना आपको कम्युनिकेशन, ये उसी में से है पूरा दोस्त, ये पूरा मिक्स समझ लीजिए। वो कम्युनिकेशन नहीं कि जो हमने नॉर्मली पढ़ा हुआ है पीसीएम डीपीसीएम एडीएम वगैरह, उससे नहीं पूछा गया है, ये सब पूछे गए हैं। रेडियो टीवी पीए सिस्टम हो गया आपका, एलसीडी हो गया, फंक्शन जनरेटर क्वेश्चन पूछा गया है, सीआरओ से पूछा गया है, सिग्नल जनरेटर क्वेश्चन पूछा गया है।
तो ये आपका जो है पूरा ये है, ठीक है। यार ये तो सीरी डरा देती है, हम डर गए कौन बोल रहा आवाज कर रहा है। ये आपका पल्स हो गया, रिकॉर्डिंग हो गया आपका। अब देखो यहाँ पर देखो ध्यान से आप, यहाँ पर इन्होंने बेहतरीन सिलेबस है कि सबको पकड़ रखा है थोड़ा थोड़ा। अब सिलेबस इतना वास्ट है, मैं फिर से बोल रहा हूँ, सिलेबस आपका पूरा बीटेक वाला होता है ये, लेकिन समस्या क्या होती है कि दोनों में फर्क ये होता है कि जो लेवल ऑफ डेप्थ होता है वो कम होता है, बस ये चीजें हैं, ठीक है। तो ये आपका पूरा सिलेबस दिया है, इसको करते बैठेंगे तो बहुत कुछ है, बहुत कुछ नहीं पूछा गया था, ये भी याद रखो आप, ठीक है। अब जैसे बात करूं यहाँ पे तो मोटर से ही क्वेश्चन पूछे गए थे स्टार्टर पे, और अगर बात करूं मैं आपका तो देखो यहाँ पर तो क्या हो गया आपका, ये देखो डिजिटल से क्वेश्चन आपका ये रहा। तो ये पूरा आपका सिलेबस है, ठीक है। बाकी पूरा प्रॉपर प्लान किया गया है ताकि आपको कोई भी दिक्कत ना आने पाए मेरे दोस्त, ठीक है, कोई भी दिक्कत ना आने पाए। और होपफुली आपका डाउट क्लियर हुआ होगा, और ज्यादा डाउट होगा तो संडे को पेपर कराएंगे, आपका डाउट और क्लियर हो जाएगा। तो रेडियो टीवी वाले परेशान ना हो मेरे दोस्त, आपकी क्लास चल रही है। बेसिक इलेक्ट्रिकल पहले खत्म करेंगे अपन, बेसिक इलेक्ट्रिकल के बाद हम शुरू करेंगे आपका कम्युनिकेशन। अच्छा देखो कम्युनिकेशन वाला पार्ट जो है आपके Electronic Mechanic में कम है और रेडियो टीवी में ज्यादा है, तो कम्युनिकेशन को बाद में कर देंगे होल्ड, कोई दिक्कत नहीं है। पहले बेसिक कर लेंगे, फिर इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस कर लेंगे, जो कि दोनों में बराबर चल रहा है आपका, ठीक है मामला। फिर उसके बाद आपका चलेगा डिजिटल चलेगा दोस्तों आपका, ठीक है। उसके बाद आपका इलेक्ट्रॉनिक मेजरमेंट, कम्युनिकेशन और आपका कंज्यूमर टीवी जो है वो अलग से मैं बता दूंगा, Electronic Mechanic वालों को नहीं पढ़ना है, वो पढ़ना है किसको, सिर्फ और सिर्फ रेडियो टीवी वालों को। मैं आपको बता दूंगा क्लासेस जो होती हैं आपकी पेड क्लासेस, वहां मैं आपको पहले ही इन्फॉर्म कर देता हूं कि क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है। अभी टाइम है, आप सब कुछ पढ़ते रहिए, ज्ञान लेते रहिए, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा उससे। जब आपका स्टेज वन हो जाएगा, स्टेज वन और टू के बीच में हम बहुत बेहतरीन प्लान करेंगे, जिससे कि आपको लिमिटेड फॉर्म में पढ़ाई करनी पड़े और आप बेस्ट कर पाए। बाकी नॉन टेक वाला जो पार्ट आपका है, जिसमें हम बेसिक इंजीनियरिंग एंड ड्राइंग आपका जो है और सब जो हो गए, उनको बहुत डिटेल में पढ़ेंगे हम लोग, क्योंकि वहां पे मेरिट बनेगी। यहाँ बस क्वालिफाई करना है, लेकिन क्वालिफाई भी अच्छे से करना है दोस्त, ये नहीं कि टेंशन बनी रहेगी अरे क्वालिफाई नहीं हो पाएंगे तो कैसे होगा काम, ठीक है। कोई दिक्कत हो, कोई प्रॉब्लम हो तो आप बताइएगा, कोई समस्या वाली बात नहीं है। बाकी आपका जो बैच है वो चल रहा है, आप ज्वाइन कर सकते हैं। हाँ, बाकी आप लोग जा सकते हैं, जिसको क्लासेस अभी नहीं करनी है पेड क्लासेस तो बाद में देख लीजिएगा वीडियो। बाकी जिनको पेड क्लास लेनी है वो रुक सकते हैं और देख सकते हैं, ठीक है। QuTech नाम से आपका ऐप है, बहुत प्यारा सा ऐप है, इसको आप इंस्टॉल करेंगे, यहाँ पे आप आएंगे तो यहाँ पे आपको पहला ही वीडियो दिखेगा कि क्या होता है कि ऐप में एक अपडेट आ गया है कि आप ऐप से जब कोर्स में जाएंगे पेड कोर्स में, तो यहाँ पे आप पेमेंट नहीं कर पाएंगे। तो पेमेंट कैसे करना है, यहाँ मैंने क्लिक करके करोगे तो यहाँ पे एक वीडियो आपको मिलेगी, मैंने वहां एक्सप्लेन किया हुआ है, ठीक है, वो तो आप देख सकते हैं। बाकी यहाँ भी देख लीजिए क्या करना है आपको, आपको कुछ नहीं करना है, बस चुपचाप आपको आना है पेड कोर्स के नीचे पीडीएफ लिखा हुआ है, डॉक लिखा हुआ है। यहाँ पे जब आप आएंगे दोस्त तो यहाँ पे जब क्लिक करेंगे तो आपको कुछ ऐसा दिखेगा, payment link for paid courses आपका, ठीक है, ये दिखेगा आपको। अब जब यहाँ पे क्लिक करेंगे आप दोस्त तो क्या मिलेगा आपको, यहाँ पे ऐसे व्यू कोर्स दिखेगा आपको, ऐसा कुछ, कोई दिक्कत। और यहाँ पे आपका RRB ALP का रहेगा, यहाँ पे लिंक रहेगा, लिंक पे आप क्लिक करोगे तो आपको आराम से यहाँ पर कोर्स मिल जाएगा। बाकी इस वीडियो के नीचे भी मैंने कोर्स का लिंक दिया हुआ है, वहां से भी आप डायरेक्ट पेमेंट कर सकते हैं बिना किसी दिक्कत के, ठीक है। बहुत प्यार से, कहीं कोई दिक्कत आपको आती है, ये नंबर दिया हुआ है, आप मुझे मैसेज कर देंगे तो मैं आपको कोर्स का लिंक वैसे भी भेज दूंगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बाकी भाई अब आप वेट करेंगे क्या मतलब है, ठीक है। Nine two six nine eight six ये नंबर दिया हुआ है, ये आपका हेल्पलाइन नंबर भी है, आप मुझसे जब भी चाहे Whatsapp पे बात कर सकते हैं, eight four double one nine two six nine six. जब यहाँ पे क्लिक करेंगे आप तो पेमेंट का आएगा, बाय now का ऑप्शन आएगा, वन फोर नाइन नाइन का ओनली बैच आपका है, पूरे वन ईयर का है आपका। पीडीएफ हिंदी प्लस इंग्लिश दोनों मिलेगा आपको, हर एक चीज प्रॉपरली। मैंने डेमो भी अपलोड किया हुआ है यूट्यूब पे ही, इसी चैनल पे आपका प्लेलिस्ट पे। आप जाएंगे बाय now पे क्लिक करेंगे और आपका जो कोर्स है वो कहाँ जाएगा, आपका आ जाएगा परचेज में। कहाँ जाएगा दोस्त आपका, परचेज में आ जाएगा। कोई दिक्कत यहाँ तक बताओ भाई, कहीं कोई समस्या बताइएगा आप लोग, ठीक है। तो thank you so much guys. बाकी कोई दिक्कत है, ये नंबर दिया हुआ है, यू कैन कॉन्टेक्ट मी, आप मुझे Whatsapp कर सकते हैं, आपका मोस्ट वेलकम है। और एक बात और, जितना हो सके वीडियो को मैक्सिमम शेयर कीजिएगा दोस्त, नहीं तो क्या होता है कि ये वीडियो बहुत लोग को मिलती नहीं है तो बाद में पछताते हैं सर कि मैंने आपका वीडियो अभी देखा, मैंने कल देखा, मैंने परसों देखा, मैंने नरसों देखा। ये कमेंट बहुत सारे आपने देखे होंगे, मेरे पास मैसेज भी आते हैं जिससे कि लोगों को मिले। इलेक्ट्रॉनिक, मैं फिर से बोल रहा हूं, जो भी है आपको बहुत प्रॉपर तैयारी करनी है, अच्छे से करना है बिना किसी टेंशन के। RRB JE आपका ट्वेंटी नाइन आपका फरवरी को आपका उसका वीडियो आ जाएगा, चार मार्च से आपका बैच स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है भाई। कोई दिक्कत है, कोई समस्या है, फील फ्री टू आस्क। जय हिंद, जय भारत के अपना हंसते रहिए और मुस्कुराते रहिए। Bye bye.